Hello friends, welcome back to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। Daily Current Affairs की सीरीज में आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं 16 फरवरी 2022 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs. अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप Studykar के साथ जुड़े रहें और इसकी जो Daily Current Affairs की सीरीज है इसको जरूर आप डेली ज्वाइन करें। दोस्तों, इस लेक्चर का अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपके लिए एक व्हाट्सएप नंबर भी जारी किया गया है, उसको आप नोट कर लें। व्हाट्सएप नंबर है हमारा छियासी जीरो दो इकतीस संतानवे तेरह। जितने भी हमारे social media प्लेटफॉर्म हैं उन पर भी आप हमें फॉलो कर लें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आसानी से मिल जाएगी। पहला प्रश्न डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। हाल ही में किसे जर्मनी के राष्ट्रपति के रूप में फिर से चुना गया है, यानी जर्मनी के प्रेसिडेंट फिर से कौन बने हैं? तो इसका आंसर होगा दोस्तों फ्रैंक वॉल्टर स्टीनमेयर। यानी जो फ्रैंक वॉल्टर स्टीनमेयर हैं उनको जर्मनी के राष्ट्रपति के रूप में दूसरे कार्यकाल के लिए फिर से चुन लिया गया है। पहली बार वो राष्ट्रपति बने थे कब? 2017 में। उनका कार्यकाल 2022 में समाप्त हो रहा था, लेकिन उन्हें फिर से राष्ट्रपति के रूप में चुन लिया गया है। दोस्तों, जो स्टीनमेयर हैं वो राष्ट्रपति बनने से पहले 2005 से 2009 तक और 2013 से 2017 तक विदेशी कार्यों के मंत्री रहे हैं, यानी विदेश मंत्री रहे हैं। इसके साथ ही 2007 से 2009 तक जर्मनी के वाइस चांसलर के रूप में भी काम कर चुके हैं। ठीक है दोस्तों, अगर हम बात करें जर्मनी के वर्तमान में चांसलर कौन है, तो वो हैं ओलाफ स्कोल्ज। कौन है दोस्तों? ओलाफ स्कोल्ज। अब आप ध्यान से सुनिएगा, जिस प्रकार से हमारे देश में प्राइम मिनिस्टर का पद होता है उसी प्रकार से जर्मनी में चांसलर का पद होता है। ठीक है, यानी जिस प्रकार से प्राइम मिनिस्टर होते हैं हमारे यहाँ, उसी प्रकार से जर्मनी में चांसलर का पद हुआ करता है। दोस्तों, वर्ल्ड मैप में अगर हम जर्मनी को देखें तो यह यूरोप महाद्वीप में है और इसके पड़ोसी देश कौन कौन से हैं, ध्यान से सुनते जाइएगा उनके नाम और नोट करते जाइएगा। जर्मनी के पड़ोसी देशों में नीदरलैंड है, बेल्जियम है, लक्सेमबर्ग है, फ्रांस है और स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रिया, चेक रिपब्लिक और पोलैंड। तो ये सभी देश जर्मनी के पड़ोसी देश हैं और जर्मनी के नॉर्थ में नॉर्थ सी है। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा कि जो जर्मनी है, जर्मनी के नॉर्थ में कौन सा सी है? नॉर्थ सी है। ठीक है, और जर्मनी की कैपिटल क्या है? तो बर्लिन जर्मनी की कैपिटल है। तो ये कुछ पॉइंट हैं, आप नोट जरूर करिएगा। अगला प्रश्न है, किसने द्विपक्षीय संबंधों के विकास की समीक्षा करने के लिए फिलीपींस का दौरा किया है? तो दोस्तों, हाल ही में किसके द्वारा फिलीपींस का दौरा किया गया है? तो इसका जवाब होगा डॉक्टर एस जयशंकर। हमारे देश के फॉरेन मिनिस्टर हैं कौन? डॉक्टर एस जयशंकर। तो उन्होंने हाल ही में फिलीपींस का दौरा किया है। चलिए फ्रेंड्स, अब आप कुछ पॉइंट ध्यान से सुनते जाइएगा। तो विदेश मंत्री हैं कौन? डॉक्टर एस जयशंकर। तो उन्होंने तीन दिवसीय ऑफिशियल यात्रा कहाँ की की है? फिलीपींस की की है। ठीक है दोस्तों, और ये यात्रा उनकी तेरह फरवरी को स्टार्ट हुई थी। विदेश मंत्री के रूप में यह उनकी फिलीपींस की पहली यात्रा है। वह अपने समकक्ष यानी फिलीपींस के जो विदेश मंत्री हैं तियोदोरो एल लॉक्सिन जूनियर से उन्होंने बातचीत की है। ठीक है दोस्तों, चलिए अब हम वर्ल्ड मैप में फिलीपींस के नक्शे को अगर देखें तो यह हमें एशिया महाद्वीप में दिखाई देता है और इसकी जो कैपिटल है वो है मनीला। क्या है दोस्तों? मनीला है। और आप ध्यान से सुनिएगा कि जो फिलीपींस है यह द्वीपों का समूह है, यानी बहुत सारे द्वीप मिलकर के एक देश बनाते हैं जिसे हम फिलीपींस कहते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर हम फिलीपींस के मैप को देखते हैं तो फिलीपींस के पश्चिम में साउथ चाइना सी है। क्या है दोस्तों? साउथ चाइना सी है। और फिलीपींस के पूर्व में फिलीपींस सी है। ठीक है, और इसके पड़ोसी देशों में कौन-कौन से देश हैं थोड़ा सा आप ध्यान से सुनिएगा। इसके पड़ोसी देशों में है मलेशिया। कौन सा देश है दोस्तों? मलेशिया है। ठीक है, और बाकी थोड़ी दूर दूर देश हैं उनकी भी बात कर लेते हैं। तो दोस्तों फिलीपींस के पास वियतनाम और मलेशिया, हांगकांग ये सभी आपको दिखाई देंगे। इसके अलावा ताइवान भी इसके पड़ोसी देशों में ही आ जाता है। तो दोस्तों फिलीपींस भारत के लिए महत्वपूर्ण क्यों है और फिलीपींस के लिए भारत महत्वपूर्ण क्यों है, इस बात को थोड़ा सा आप ध्यान से सुनिएगा। हाल ही में फिलीपींस ने भारत से ब्रह्मोस मिसाइल खरीदने का समझौता किया है, यानी फिलीपींस भारत से ब्रह्मोस मिसाइल खरीदेगा। इससे होगा क्या कि जो चाइना बार-बार फिलीपींस को दबाने का काम करता है, तो जब वो उसके पास ब्रह्मोस मिसाइल आ जाएगी तो इसका मतलब ये होगा कि फिलीपींस भी चाइना से आंख मिलाकर बात कर सकता है। ठीक है दोस्तों, तो इसलिए भारत के लिए फिलीपींस जरूरी है और फिलीपींस के लिए भारत जरूरी है। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। किस राज्य में विश्व प्रसिद्ध डेजर्ट यानी रेगिस्तान उत्सव शुरू हुआ है, जिसे मरु उत्सव के नाम से भी जानते हैं? तो दोस्तों किस राज्य में शुरू हुआ होगा रेगिस्तान उत्सव? तो हम सभी लोग जानते हैं कि रेगिस्तान कहाँ है, राजस्थान में है। तो वहीं पर शुरू हुआ है मरु उत्सव या डेजर्ट उत्सव। ठीक है दोस्तों, चलिए अब हम इसके बारे में कुछ पॉइंट डिस्कस करते हैं। तो विश्व प्रसिद्ध जैसलमेर रेगिस्तान उत्सव, जिसे मरु उत्सव भी कहा जाता है, तो यह 13 फरवरी 2022 से पोखरण में शुरू हुआ है। अब आप ध्यान से सुनिएगा कि जो डेजर्ट उत्सव है या मरु उत्सव है या जैसलमेर रेगिस्तान उत्सव है, ये कहाँ हुआ, शुरू हुआ है? पोखरण में शुरू हुआ है।
और यह जो उत्सव है ये चार दिनों तक चलता है। कितने दिनों तक चलता है दोस्तों? चार दिनों तक चलता है। और इसमें जो रेगिस्तानी संस्कृति होती है उसका प्रदर्शन किया जाता है। पंद्रह फरवरी का जो आकर्षण है वो है कैमल पोलो मैच, यानी यहाँ पर कैमल पोलो मैच का आयोजन भी किया जाएगा पंद्रह फरवरी को। इसके अलावा दोस्तों बीएसएफ कैमल टैटू शो भी आयोजित किए जाएंगे। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर बात आई है राजस्थान की। तो दोस्तों राजस्थान में कौन सा मरुस्थल है? तो याद रखिएगा सहारा, सॉरी थार मरुस्थल है। कौन सा मरुस्थल है? थार मरुस्थल है। और सहारा मरुस्थल कहाँ है? तो ये सहारा मरुस्थल है अफ्रीका महाद्वीप में। ठीक है दोस्तों, चलिए अगर हम भारत के मैप में देखें दोस्तों राजस्थान की स्थिति को, तो यह भारत के पश्चिम में स्थित है। ठीक है, और इसकी जो कैपिटल है वो है जयपुर। पड़ोसी राज्य कौन-कौन से हैं ध्यान से सुनिएगा। पड़ोसी राज्यों के नाम गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और पंजाब, ये इसके पड़ोसी राज्य हैं। राजस्थान का पड़ोसी देश कौन सा है? तो दोस्तों राजस्थान का जो पड़ोसी देश है, यानी किस देश से उसकी सीमा लगती है, तो वो देश है दोस्तों पाकिस्तान। ठीक है, अगर हम थार मरुस्थल की बात करें तो थार मरुस्थल राजस्थान और पाकिस्तान दोनों में फैला हुआ है। तो ये थी कुछ जानकारी राजस्थान से रिलेटेड। चलिए फ्रेंड्स, यहाँ के चीफ मिनिस्टर और गवर्नर को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत हैं। और दोस्तों यहाँ के जो गवर्नर हैं वो कौन है? कलराज मिश्र हैं। कौन है दोस्तों? कलराज मिश्र। ये पॉइंट हैं, इनको आप नोट करते जाइएगा। अगर आपको लेक्चर पसंद आ रहा है तो लाइक जरूर करें और दोस्तों को शेयर कर दें जिससे सभी को इसका फायदा मिल सके। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। किस राज्य ने आईपीएस केबी राजेंद्र नाथ रेड्डी को नए पुलिस महानिदेशक के रूप में नियुक्त करने की घोषणा की है? तो दोस्तों आंसर होगा इसका आंध्र प्रदेश, यानी आंध्र प्रदेश के पुलिस महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आईपीएस केबी राजेंद्र नाथ रेड्डी को। ठीक है दोस्तों, जो पुलिस महानिदेशक का पद होता है किसी भी राज्य में, यह सबसे बड़ा पद होता है पुलिस विभाग में। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा इसको। जो केबी राजेंद्र नाथ रेड्डी हैं वो डी गौतम सवांग की जगह लेने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, अगर हम बात करें केबी राजेंद्र नाथ की, तो वह वर्तमान में खुफिया विभाग के प्रमुख हैं। वह उन्नीस सौ बानवे बैच के आईपीएस ऑफिसर हैं, जिन्होंने विशाखापट्टनम और विजयवाड़ा के पुलिस आयुक्त के रूप में भी काम किया है। उन्होंने ड्रग कंट्रोल ऑफिसर के रूप में भी काम किया है। चलिए फ्रेंड्स, हम भारत के मैप में अगर आंध्र प्रदेश को देखें तो ये हमें दक्षिण भारत में दिखाई देता है और इसकी जो कैपिटल है वो है अमरावती। ठीक है, आंध्र प्रदेश की जो कैपिटल है वो क्या है? अमरावती है। और आंध्र प्रदेश से 2014 में एक अलग राज्य बना था दोस्तों, जिसका नाम है तेलंगाना।
ठीक है, आंध्र प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो कौन है? Y S R Jagan Mohan Reddy. और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा ये सभी पॉइंट। अगर हम आंध्र प्रदेश के पड़ोसी राज्यों की बात करें तो आंध्र प्रदेश के पड़ोसी राज्यों में कर्नाटक, तमिलनाडु, तेलंगाना और उड़ीसा इसके पड़ोसी राज्य हैं। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में किस शहर की केंद्रीय जेल को या जेल में अपना रेडियो चैनल जेल वाणी एफएम अठारह दशमलव सात सात मिल गया है? दोस्तों, इस प्रश्न को आप सरल भाषा में समझिएगा कि वह कौन सा शहर है या किस शहर की केंद्रीय जेल में उसको अपना रेडियो चैनल मिल गया है। ठीक है, तो इसका जवाब होगा इंदौर। यानी इंदौर की जो सेंट्रल जेल है उसका अपना एक रेडियो चैनल स्टार्ट हुआ है, जिसका नाम क्या है दोस्तों? जेल वाणी एफएम अठारह दशमलव सात सात। तो इंदौर की सेंट्रल जेल को अपना रेडियो चैनल जेल वाणी एफएम अठारह दशमलव सात सात मिल गया है। रेडियो चैनल के माध्यम से कैदी मनोरंजन के साथ साथ दुनिया भर में होने वाली घटनाओं को भी जानने का प्रयास करेंगे। रेडियो चैनल जेल के कैदियों को स्वास्थ्य संबंधी मुद्दों की जानकारी भी देगा और यह कैदियों के लिए अपनी कहानी को कहने और अपने अनुभव साझा करने के लिए एक माध्यम के रूप में काम करेगा। यानी दोस्तों, जो इंदौर की सेंट्रल जेल है वहां के कैदी अपनी कहानी बता भी सकेंगे, अपने अनुभव भी साझा कर सकेंगे इस रेडियो चैनल के माध्यम से। दोस्तों, अब ये इंदौर कहाँ है? तो ये इंदौर है मध्य प्रदेश में। चलिए फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश से रिलेटेड कुछ पॉइंट डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों, अगर हम भारत के नक्शे में मध्य प्रदेश को देखें तो ये हमें बिल्कुल बीचों बीच दिखाई देता है। यानी भारत के सेंट्रल में कौन सा राज्य है? मध्य प्रदेश है। इसकी कैपिटल क्या है दोस्तों? भोपाल है। पड़ोसी राज्य कौन कौन से हैं? राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश इसके पड़ोसी राज्य हैं। यहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन है दोस्तों? शिवराज सिंह चौहान हैं, ठीक है। और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो कौन है? मंगू भाई छगन भाई पटेल, ठीक है दोस्तों। ये पॉइंट आप नोट जरूर करिएगा। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। एयर इंडिया के सीईओ और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों, एयर इंडिया के सीईओ और एमडी कौन बने हैं? तो उनका नाम है इलकर आईसी। क्या नाम है दोस्तों? इलकर आईसी। चलिए फ्रेंड्स, इनके बारे में कुछ पॉइंट डिस्कस करते हैं। तो टाटा सन्स ने एयर इंडिया के सीईओ और एमडी के रूप में तुर्की के इल्कर आईसी को नियुक्त किया है। ठीक है दोस्तों, और इल्कर आईसी ने तुर्की एयरलाइंस में भी काम किया है और वो तुर्की एयरलाइंस के पूर्व अध्यक्ष भी हैं। दोस्तों, इल्कर आईसी 1 अप्रैल 2022 को या उससे पहले यह ज़िम्मेदारी संभाल सकते हैं। अब हम बात करते हैं एयर इंडिया की। तो एयर इंडिया की शुरुआत टाटा समूह ने 1932 में की थी और देश को स्वतंत्रता मिलने के बाद यानी उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद उन्नीस सौ तिरपन में इसका राष्ट्रीयकरण कर लिया गया था। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा कि 2021 में यह फिर से जो एयर इंडिया है ये फिर से टाटा समूह के पास चली गई है। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बच्चों में कैंसर रोग के खतरे और प्रभाव को उजागर करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय चाइल्डहुड कैंसर दिवस हर साल कब मनाया जाता है? यानी दोस्तों चाइल्डहुड कैंसर दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो इसका आंसर है 15 फरवरी को। कब मनाया जाता है दोस्तों? 15 फरवरी को। कौन सा दिवस? चाइल्डहुड कैंसर दिवस। चलिए फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पॉइंट डिस्कस करते हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। यह दिन बच्चों में इस घातक बीमारी यानी कैंसर के खतरे और प्रभाव को उजागर करता है। यह पहली बार 2002 में चाइल्डहुड कैंसर इंटरनेशनल के द्वारा मनाया गया था। 2021 से 2023 तक की जो थीम है वो क्या है, ध्यान से सुनिएगा। Better survival is achievable through your hands, इसकी थीम थी, ये नोट कर लीजिएगा। भारत में शून्य से 19 वर्ष आयु वर्ग के लगभग पचास हजार बच्चों और जो किशोर हैं उनको हर साल इस बीमारी के शिकार होने की संभावना है। यानी लगभग पचास हजार बच्चे ऐसे हैं जिनकी उम्र शून्य से उन्नीस वर्ष की है और वो कैंसर से पीड़ित हैं। कहां पर दोस्तों? इंडिया में। अगला प्रश्न है, लास्ट प्रश्न है, ध्यान से सुनिएगा। किस देश के प्राइम मिनिस्टर ने 50 सालों में पहली बार आपातकालीन अधिनियम लागू किया है? तो आंसर होगा इसका कनाडा। यानी कनाडा में आपातकालीन अधिनियम लागू हुआ है। अब इस अधिनियम के लागू होने से क्या होगा दोस्तों कि जो वहां की केंद्र की सरकार है, जिस प्रकार से भारत में केंद्र की सरकार होती है, राज्य की सरकार होती है, उसी प्रकार से कनाडा में भी केंद्र की सरकार, राज्य की सरकार होती है। तो इस आपातकालीन अधिनियम को लागू होने के बाद कनाडा के जो प्राइम मिनिस्टर होंगे या उनकी जो केंद्र की सरकार होगी उसे कुछ विशेष शक्तियां प्राप्त हो जाएंगी। ठीक है दोस्तों, और कुछ अतिरिक्त शक्तियां प्राप्त हो जाएंगी जिससे वो कोविड संबंधी जो महामारी है उसके खिलाफ जो विरोध हो रहा है उसको संभालने में उनको सहायता मिलेगी। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से हम ये समझ लें कि जो कनाडा है वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं या वहाँ की जो सरकार है उसने हाल ही में आपातकालीन अधिनियम लागू किया है, जिसके अनुसार कनाडा की जो केंद्र की सरकार है उसे कुछ अतिरिक्त शक्तियां प्राप्त हो जाएंगी। चलिए फ्रेंड्स, अब हम वर्ल्ड मैप में कनाडा की स्थिति देखें तो यह उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है और इसके पड़ोसी देश की बात करें तो वो कौन सा है? अमेरिका है। ठीक है दोस्तों, और इसका एक पार्ट ग्रीनलैंड से भी लगता है। चलिए फ्रेंड्स, इसकी राजधानी देखते हैं क्या है। तो कनाडा की राजधानी क्या है? ओटावा। याद रखिएगा, कनाडा की राजधानी क्या है? ओटावा है। यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो कौन है दोस्तों? जस्टिन ट्रूडो। कौन है दोस्तों? जस्टिन ट्रूडो जो है यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं। तो ये हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट कनाडा के बारे में दोस्तों, आप नोट जरूर करिएगा। तो ये थे आज के Current Affairs. दोस्तों आज हम जीके स्पेशल में डिस्कस करेंगे असम के नेशनल पार्क, क्योंकि दोस्तों जब भी आप एग्जाम देने जाते हैं तो असम के जो नेशनल पार्क हैं वो जरूर पूछे जाते हैं। तो आज हम देखते हैं कि असम में कौन-कौन से नेशनल पार्क हैं। तो असम में Kaziranga national park, Manas national park, Dibru Saikhowa national park, Nameri national park, Orang national park और 2021 में असम के देहांग पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य और रायमोना आरक्षित वन क्षेत्र को भी राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया है। तो ये हैं दोस्तों असम के राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, हाल ही में खबर आई थी कि जो असम की सरकार है उसने घड़ियाल को संरक्षित करने के लिए ओरांग नेशनल पार्क का आकार बढ़ाने का आदेश दिया है। यानी ओरांग नेशनल पार्क का जो आकार है वो 3 गुना बढ़ाया जाएगा, जिससे इसमें घड़ियाल का भी संरक्षण किया जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, अब हम वो क्वेश्चन डिस्कस करते हैं जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, तो आप ध्यान से सुनिएगा। इस लेक्चर का पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से प्राप्त कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट है, काजीरंगा नेशनल पार्क किस राज्य में है? दूसरा क्वेश्चन है, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? अगर आपने पिछले लेक्चर सुने होंगे तो आपको जरूर पता होगा कि ये विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है। और तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, आंध्र प्रदेश के गवर्नर कौन है? तो दोस्तों इस प्रकार के जो क्वेश्चन हैं इनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। कुछ पिछले क्वेश्चन भी लेते हैं जिससे आप पिछली रिवीजन भी कर सकें। तो दोस्तों इन तीनों प्रश्नों के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। अगर आपने अभी तक चैनल को फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लें और बेल आइकॉन जरूर दबा लें, जिससे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगी। लेक्चर को आपको लाइक और शेयर करना है और हमारे सभी social media पर हमें फॉलो भी करना है, वहां पर भी आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट जानकारी मिलती रहती है। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।